ये है class second EVS first chapter about me, मतलब मेरे बारे में। तो ये हम अभी लेंथ ही है तो स्टार्ट करते हैं। I was born a baby. I मैं, वाज बोर्न पैदा हुआ था, ए बेबी एक छोटे से बच्चे के रूप में। बिल्कुल छोटे बच्चे के लिए हम बेबी शब्द यूज़ करते हैं। I looked different as a baby. I looked मैं दिखाई देता था, डिफरेंट अलग, एज ए बेबी एक बच्चे के रूप में। I have grown up मैं बड़ा हुआ, बढ़ा। We grow into small boys और गर्ल्स। वी हम, ग्रो बढ़े, बढ़े, इनटू स्मॉल बॉयज़ छोटे लड़के या लड़की के रूप में। We will grow more and will become man and women like our fathers and mothers. We will grow हम सब बढ़ते गए और अधिक, एंड विल बिकम और हो गए, मैन एंड वीमेन आदमी और औरत, लाइक की तरह, आवर फादर्स एंड मदर्स हमारे माता और पिता की तरह। All of us grow with time. All of us हम सभी, ग्रो बढ़ते हैं, विद टाइम टाइम के अनुसार। तो इसमें बताया गया है कि जब मैं बिल्कुल छोटा बच्चा पैदा हुआ था तो अलग ही था, उसके बाद मैं धीरे धीरे बढ़ता गया, एक छोटे लड़के या लड़की का लड़की के रूप में बढ़ा, उसके बाद मैं और बढ़ता गया और बढ़ता गया और अपने आदमी या औरत मतलब अपने लड़का है या लड़की है वो अपने मम्मी और पापा की तरह जैसे बन गए। और इस प्रकार से हम सभी टाइम के अनुसार बढ़ते रहते हैं। अब ये जो पिक्चर है इसमें अलग-अलग स्टेज दिखाई गई हैं। Look at these pictures, in pictures को देखें। They show how we grow up, ये दिखाते हैं कि हम कैसे बढ़ते हैं। तो ये जो पिक्चर्स हैं इनमें करेक्ट ऑर्डर नहीं दिया हुआ है, कोई स्टेज आगे और पीछे दी हुई है। तो हम फर्स्ट स्टेज बताते हैं। फर्स्ट स्टेज ये बेबी गर्ल, फिर बेबी गर्ल से ये गर्ल, फिर लेडी, फिर वुमेन और फिर ओल्ड वुमेन। ये स्टेज, इन स्टेज के द्वारा हम टाइम के अनुसार बढ़ते गए। Grow from baby to adult, बच्चे से अडल्ट होता है वयस्क, आपको वर्ड मीनिंग करवाए गए हैं उसमें बताया गया है। तो बच्चे से हम वयस्क जो हुए वो किस प्रकार से कौन सी स्टेजेस हैं वो हैं। We all are babies when we take birth.
हम जैसे स्मॉल गर्ल स्मॉल बॉय बोला गया है, तो जब फोर या फाइव की एज में आते हैं तो उनको स्मॉल बॉय और गर्ल बोलते हैं। लेकिन जब बच्चा पैदा होता है और एक से दो साल का होता है तो उसको हम बेबी ही बोलते हैं, बेबी बॉय बेबी गर्ल, तो इसलिए उनको हम बेबी बोलते हैं। और अडल्ट, जैसे ही बच्चा दस ग्यारह बारह तेरह साल के लगभग इस एज में आता है तो हम उसको अडल्ट बोलते हैं। वी ऑल आर बेबीज, हम बच्चे थे सब। व्हेन वी टेक बर्थ, जब हमने जन्म लिया। आफ्टर फ्यू इयर्स, आफ्टर बाद में, फ्यू इयर्स कुछ साल, we all will grow to become a boy और ए गर्ल। वी ऑल हम सब बढ़े और बने हो होंगे ए बॉय और गर्ल, एक लड़का या एक लड़की। After few years we all will grow to become a young man और वुमेन। और कुछ साल बाद हम और बढ़े और एक जवान आदमी या औरत के रूप में आए। And then we will become old, और उसके बाद, एंड देन और तब, वी विल बिकम ओल्ड, हम बूढ़े हो जाएँगे। तो इसमें अलग अलग स्टेज बताई गई हैं। आवर बॉडी, अब इसमें बॉडी के बारे में बताया गया है। The human body is wonderful machine, जो मनुष्य का शरीर है वो एक अद्भुत मशीन है। It is made up of different parts, यह बना हुआ है। इट इज़ मेड अप, यह बना हुआ है, डिफरेंट पार्ट्स अलग अलग अंगों से, हिस्सों से, भागों से। Our body is made up of two hundred six bones, जो हमारा शरीर है वो उसमें जो हड्डियों से बना हुआ है और वो हड्डियों की संख्या कितनी है? दो सौ छः। दो सौ छः बोन्स हड्डियाँ, दो सौ छः हड्डियों से बना हुआ है। We need to take care of each and every part of our body. We need, हमें ज़रूरत है, टेक केयर देखभाल करने की, of each and every part, हर एक, प्रत्येक, हमारे शरीर के प्रत्येक भाग की देखभाल करने की हमें ज़रूरत है। It consist of internal and external body parts, इसमें शामिल हैं हमारे इट कंसिस्ट ऑफ इसमें शामिल हैं इंटरनल अंदर के, जैसे हमारा हार्ट है, लंग है, ये हमारे इंटरनल पार्ट हो गए। और एक्सटर्नल हमारे आँख, कान, नाक, हाथ, पाँव, ये हमारे एक्सटर्नल बॉडी पार्ट हो गए। तो ये इसमें हमारे इंटरनल और एक्सटर्नल बॉडी पार्ट्स शामिल हैं। External body parts, the major parts of our body are the head, hands, legs, neck and trunk. The major parts, मुख्य जो भाग हैं, अंग हैं, ऑफ our body हमारे शरीर के आर हैं, वो कौन कौन से हैं? हेड, इनका आपको पता ही, आप सेकंड क्लास में हो, कौन हेड, हैंड, इनकी हिंदी बताने की जरूरत नहीं है। हेड है, हैंड्स है, lungs, legs, neck and trunk. The head is the uppermost part. Uppermost सबसे ऊपर का हिस्सा, जो हमारे शरीर का सबसे ऊपर का हिस्सा है वो क्या है? हेड है। It has a brain inside, और इसके इनसाइड अंदर क्या है? ब्रेन, दिमाग। It has eyes, nose, ears and mouth. और जो हमारा हेड वाला हिस्सा है इसमें और क्या क्या चीज़ें हैं? आईज हैं, नोज है, ईयर्स हैं और माउथ है। तो ये सब आपको पता ही है, आपके सामने ही है, आपका शरीर पूरा आपके सामने है, तो उसके कौन कौन से पार्ट कहाँ हैं वो आपको पता है। The neck connect the head to the trunk. जो नेक गर्दन है वो कनेक्ट जोड़ती है हेड सिर को टू the trunk. तो जैसे ये पिक्चर में दिखा रखा है हेड को ट्रंक, ट्रंक मतलब जो ये नीचे का हमारा कमर का और ये जो हिस्सा है इसको ट्रंक बोला गया है, क्योंकि इसमें और काफ़ी सारे हिस्से आ जाते हैं तो इसको मेन रूप से ट्रंक बोला गया है। तो ये जो नेक है ये हेड को ट्रंक से जोड़ती है। We use our arms, hands and fingers to write, eat, paint, hold things etcetera. We use, हम प्रयोग करते हैं हमारे आर्म्स भुजाएं, हाथ, फिंगर्स उंगलियां, टू राइट लिखने के लिए, ईट खाने के लिए, पेंट करने के लिए, होल्ड थिंग्स वस्तुओं को पकड़ने के लिए। हम वस्तुओं को पकड़ते किससे हैं? अपने हाथों से पकड़ते हैं, एटसेट्रा। और इस प्रकार और सारे काम जो हैं वो हम करते हैं जिनका हमें पता भी है। We use our legs, feet and toes to stand, run, walk, play and cycling. और हमारे लेग्स जो हैं, हमारे लेग्स, टांग, फिट, पैर, फुट, इसका सिंगुलर है और फिट प्लूरल है, पाँव। एंड टोज, टोज हमारा पाँव का जो पंजा होता है। टू स्टैंड, वो हम पाँव से हम क्या क्या काम करते हैं वो बताया गया है। खड़े होते हैं, दौड़ते हैं, चलते हैं, खेलते हैं, साइकिलिंग करते हैं। तो आज के लिए हम ये यहीं पे, क्योंकि काफ़ी बड़ा चैप्टर है तो हमें ये टू पार्ट में करना होगा। आज के लिए हम यहीं पे इसको ख़त्म करते हैं। ये जितना करवाया गया है ये आप अच्छे से करें, इसको बार बार सुनें और अपनी बॉडी के अकॉर्डिंग, अपनी बॉडी का आप, आप सेकंड क्लास में हैं, आपको पता है, तो अपनी बॉडी के अकॉर्डिंग आप इसके बारे में ध्यान से इसको समझें।